Hello friends, welcome to study tricks. दोस्तों, इस लेक्चर सीरीज में हम डिस्कस कर रहे हैं uttar pradesh samanya gyan यानी UP Gk के 1000 प्लस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ को। आप लोगों को बता दूं, आप कोई भी ऐसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें UP Gk से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, UP SI हो, UP Lekhpal हो, UP TET हो या कोई भी ऐसा एग्जाम हो, तो सब में ये लेक्चर सीरीज़ आपके लिए हेल्प करेगा, क्योंकि इसमें जितनी भी UP Gk की बुक्स हैं हम सबको सॉल्व कराने वाले हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे इसका पार्ट नंबर 9। इससे पहले 8 पार्ट बना दिए, उन्हें देखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, और इसका पीडीएफ लेना है तो Telegram चैनल का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो हमारा पहला क्वेश्चन दिया गया है, अंग्रेजी सेनापति यूरोज को उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र की क्रांति का दमन का कार्य सौंपा गया था? तो 1857 की क्रांति अलग-अलग जगहों पर हुई थी, तो आपसे पूछा गया उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र में यूरोज क्रांति का दमन कर रहा था। तो किस क्षेत्र की बात कर रहा था? बुंदेलखंड में। तो बुंदेलखंड में झांसी ज़िले में जो क्रांति हो रही थी तो उसका दमन कौन कर रहा था? यूरोज। और झांसी में जो क्रांति का नेतृत्व कौन कर रहा, कौन कर रहा था? रानी लक्ष्मीबाई। कौन कर रहा था? रानी लक्ष्मीबाई। आपको ये पता होगा। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पूर्वी उत्तर प्रदेश में अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तो पूर्वी उत्तर प्रदेश में अंग्रेजों के विरुद्ध जो विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? आपको फ्रेंड्स ध्यान रखना है। तो ये किया था कुंवर सिंह ने। तो ये किस क्षेत्र में हो रहा था? जगदीशपुर में। कहाँ पर? जगदीशपुर में। तो आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे, जगदीशपुर के अंदर ये हो रहा था। और जो विद्रोह का दमन कौन कर रहा था, आप इस चीज़ को भी ध्यान रख सकते हैं। तो टेलर कौन कर रहा था? विलियम टेलर। तो आप इससे भी ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कुंवर सिंह ने अंग्रेज कर्नल मिलमेन को कब परास्त किया? दोस्तों कब किया था, आपको ध्यान रखना है, 26 मार्च उन्नीस सौ अठारह सौ, सॉरी, अठारह सौ अट्ठावन में। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा, इसे आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, कानपुर में अठारह सौ सत्तावन की क्रांतिकारियों का नेतृत्व किसने किया? दोस्तों जो कानपुर में मुख्य रूप से किसने किया था? नाना साहब ने। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। इनकी हेल्प कौन कर रहा था? तात्या टोपे। तो आप इसे ध्यान रखेंगे। अगर आपको कहीं ऑप्शन में नाना साहब और तात्या टोपे साथ में देखे तो आप इसमें कंफ्यूज नहीं होंगे। मुख्य रूप से नाना साहब कर रहे थे, बाद में तात्या टोपे भी इनकी मदद की थी। अगला क्वेश्चन है हमारा, लखनऊ में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का संचालन किसने किया? दोस्तों लखनऊ में किसने किया था? बेगम हजरत महल ने। और इनके साथ कौन था? मौलवी अहमद शाह। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा, इसको भी आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रदेश के मेरठ नगर में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का आरंभ कब हुआ? दोस्तों कब हुआ था आपको पता ही होगा, 10 मई अठारह सौ सत्तावन को। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, इसको आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, सन अठारह सौ सत्तावन में अवध में ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध को विरुद्ध हुए विद्रोह को किसकी सहायता से दबाया जा सका? तो किसकी सहायता से दबाया जा सका था ये? गोरखों के द्वारा। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, गोरखा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के दौरान अवध में हुए विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? दोस्तों अवध यानी कि लखनऊ के क्षेत्र में जो क्रांति हुई थी तो इसका नेतृत्व किसने किया था? बेगम हजरत महल ने। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रदेश में झांसी के किले पर अंग्रेजों का अधिकार कब हुआ था? तो प्रदेश में अंग्रेजों में अंग्रेजों का झांसी के किले पर अधिकार कब हुआ था? आपको ध्यान रखना है 5 अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अवध अंग्रेजों का अधिकार में कब आया? तो अवध यानी लखनऊ का क्षेत्र अंग्रेजों के अधिकार में कब आया? आपको ध्यान रखना है 6 सितंबर अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। तो अंग्रेजों ने 6 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को अवध पर अधिकार कर लिया था। अगला क्वेश्चन है हमारा, गोरखपुर उत्तर प्रदेश के समीप स्थित चौरा चौरी हत्याकांड कब हुआ? दोस्तों कब हुआ था? 5 फरवरी 1922 में। तो इसमें तो ऐसा कोई ऑप्शन दे नहीं रखा है, तो इसमें इन्होंने इस बुक में क्वेश्चन का आंसर 4 फरवरी 1922 दिया है। तो ऑप्शन नंबर इसमें हमारा एक करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स कुछ क्वेश्चन कुछ बुक में इसका आंसर 5 फरवरी 1922 दिया गया है ज़्यादातर बुक में, और कुछ बुक में आपको 4 फरवरी देखने को मिलेगा। तो अगर आपको 4 या 5 में से जो भी आपको दिखे आपको वही लगाना है। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट मान सकते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, उत्तर प्रदेश के का, के किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? दोस्तों किसने किया था? जवाहरलाल नेहरू ने। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा, इसको भी आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में तात्या टोपे ने किस जगह की क्रांति का संचालन किया? तो किस जगह पर किया था? कालपी में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा, इसको आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बरेली में स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व किसने किया? तो बरेली ये भी यूपी के अंदर है, तो किसने किया था? खान बहादुर खान ने। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें सी करेक्ट हो जाएगा, खान बहादुर खान। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अठारह सौ सत्तावन की स्वाधीनता संघर्ष की वीरांगना महारानी लक्ष्मीबाई की जन्मस्थली है। दोस्तों बहुत सारे लोग इस क्वेश्चन को गलत करके आते हैं, तो महारानी लक्ष्मीबाई का जो जन्म कहाँ पर हुआ था आपको ध्यान रखना है, वाराणसी के अंदर। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। ज़्यादातर लोग झांसी का, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई के उससे झांसी टिक करते हैं, जो कि गलत है। तो उनका जन्म वाराणसी में हुआ था, इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। इनकी शादी झांसी से हुई थी। अगला क्वेश्चन है हमारा, 1 नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को महारानी घोषणा पत्र को प्रयागराज में किसने पढ़कर सुनाया? दोस्तों किसने पढ़कर सुनाया था? लॉर्ड कैनिंग ने। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा, इसको आप ध्यान रखेंगे।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, कानपुर षड्यंत्र मुकदमा किस आंदोलन के नेताओं का विरुद्ध था? तो ये किसके विरुद्ध था? आपको ध्यान रखना है, ये असहयोग आंदोलन के। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अवध के किस नवाब ने वॉरेन हेस्टिंग के साथ संधि की थी? तो किसने की थी? शुजाउद्दौला ने। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें सी करेक्ट हो जाएगा, इसको आप ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन हमारा, अवध का प्रथम नवाब कौन था? तो अवध यानी लखनऊ वाले क्षेत्र, इसका प्रथम नवाब कौन था? सादत खां। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, सिपाही विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो सिपाही विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? आपको ध्यान रखना है, लॉर्ड कैनिंग। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? तो जो कांग्रेस के अधिवेशन हुए थे तो उसकी जो प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? आपको ध्यान रखना है, सरोजनी नायडू। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें डी करेक्ट हो जाएगा। और ये अधिवेशन कब हुआ था? 1925 में। और कहाँ पर हुआ था? आपको ध्यान रखना है, कानपुर के अंदर। और जो पहली, अगर आपसे पूछा जाए कि कांग्रेस की पहली महिला कौन थी अधिवेशन में जो अध्यक्ष बनी थी, तो कौन थी वो? आपको फ्रेंड्स ध्यान रखना है, तो एनी बेसेंट थी, एनी बेसेंट, आप ध्यान रखेंगे इसको। अगला क्वेश्चन देखते हैं, असहयोग आंदोलन के दौरान किस प्रांत के किसानों ने गैर कानूनी उगाही के विरुद्ध विद्रोह किया? तो कहाँ के किसानों ने किया था? अवध के। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कांग्रेस के भीतर स्वराज पार्टी का गठन किस स्थान पर किया गया था? दोस्तों जो कांग्रेस के भीतर स्वराज पार्टी का गठन किया गया था, कब किया गया था? पहले आपको ध्यान रखना है, 1923 में। कहाँ पर? प्रयागराज यानी कि इलाहाबाद के अंदर। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। और आपको ध्यान रखना है किसने किया था इस पार्टी का गठन, तो मोतीलाल नेहरू ने और चितरंजन दास ने। तो आप इस चीज़ को भी ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, काकोरी ट्रेन डकैती की घटना कब हुई? दोस्तों काकोरी ट्रेन डकैती की घटना कब हुई थी? 9 अगस्त 1925 को। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। तो इसके जो मुख्य मुख्य अभियुक्त थे राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाकुल्ला खां, अशफाकुल्ला खां, रोशन लाल, रोशन लाल, राजेंद्र लोहड़ी, तो ये सब इसके मुख्य प्रमुख इन्होंने नेतृत्व किया था इस घटना का। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के समय उत्तर प्रदेश के किस शहर में राष्ट्रीय सरकार की स्थापना की गई थी? तो कहाँ पर की गई थी? बलिया के अंदर। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक रिपब्लिक एसोसिएशन के सेनापति कौन चुने गए थे? तो कौन चुने गए थे? भगत सिंह।
भगत सिंह, आपको इसको ध्यान रखना है। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कांग्रेस और मुस्लिम लीग का एक साथ अधिवेशन लखनऊ में कब आयोजित हुआ था? तो कब हुआ था? 1916 में। तो 1916 में मुस्लिम लीग और जो कांग्रेस थी दोबारा एक साथ हो गई थी, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। और जो इसकी अध्यक्षता किसने की थी इस अधिवेशन की? तो अंबिका अंबिका चरण मजबूदा मजूमदार ने, अंबिका चरण मजूमदार ने। इसे लेकर एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकते हैं, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। तो कांग्रेस और मुस्लिम लीग एक साथ हो गए थे। अगला क्वेश्चन है हमारा, प्रयागराज में अठारह सौ सत्तावन के संग्राम का नेता कौन थे? तो प्रयागराज यानी कि इलाहाबाद में कौन थे? तो फ्रेंड्स आप इसको ध्यान रखेंगे, कौन थे? मौलवी लियाकत अली। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बाबा रामचंद्र ने किसानों का संगठन किया था। तो बाबा रामचंद्र ने किसानों का संगठन किया था कहाँ पर? अवध के अंदर। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा, अवध में। अगला क्वेश्चन है हमारा, अवध में अवध पर कुशासन के आधार पर कब ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया गया? तो इसे कब मिला लिया गया? अठारह सौ छप्पन ईस्वी में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा, इसको आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, चंद्रशेखर आज़ाद मुठभेड़ में कहाँ शहीद हुए थे? तो ये कहाँ पर हुए थे? इलाहाबाद में यानी प्रयागराज में। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, इलाहाबाद में अल्फ्रेड पार्क में। अल्फ्रेड पार्क में इनकी मुठभेड़ हुई थी अंग्रेजों से। और कब हुई थी आप इसको भी ध्यान रख सकते हैं, सत्ताईस फरवरी उन्नीस सौ इकतीस में। तो ये डेट भी आप ध्यान रखें। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान बलिया के किस कांग्रेसी नेता के नेतृत्व में अस्थायी सरकार की स्थापना हुई थी? तो किस नेता के नेतृत्व में? चित्तू पांडे के। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा, जिसको भी आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अखिल भारतीय किसान सभा का प्रथम अधिवेशन हुआ था, तो कहाँ पर हुआ था? आपको ध्यान रखना है, लखनऊ में। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रयागराज में अठारह सौ सत्तावन के संग्राम के नेता थे कौन थे? मौलवी लियाकत अली। इस क्वेश्चन को बता ही चुका हूँ। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किसे शेरे बलिया के नाम से जाना जाता है? जाना जाता था, किसे जाना जाता था? चित्तू पांडे को। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें सी करेक्ट हो जाएगा, इसको आप ध्यान रखेंगे। फ्रेंड्स ये थे UP GK के, UP GK का पार्ट नंबर नौ। आई होप आपने सारे क्वेश्चन की प्रैक्टिस अच्छे से की है, अच्छे से की है तो उम्मीद करता हूँ आपको आने वाले ज़रूर आपको एग्जाम में हेल्प मिलेगी। फ्रेंड्स सब ये सारे अच्छे क्वेश्चन हैं और एग्जाम में आने के पूरे पूरे चांसेस रहेंगे। आप देख सकते हैं यूपी पीसीएस के, UP triple S C lower subordinate के, तो सारे अच्छे क्वेश्चन हैं, आप इनकी प्रैक्टिस ज़रूर अच्छे से करें तो फिर आपका जो UP GK से क्वेश्चन कहीं से नहीं बचेगा। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें, और अगर चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया तो चैनल को Subscribe ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।